नमस्कार दोस्तों, English with Neetesh sir classes में आप सभी का स्वागत है। इस लॉकडाउन भरे पीरियड में हम भी घर पर हैं और आप भी घर पर हैं और घर पर खूब मस्ती कर रहे हैं। लेकिन एक जो बच्चों के काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं मेरे पास टेलीग्राम पर या फिर व्हाट्सएप पर कि सर हम पढ़ नहीं पा रहे, कैसे पढ़ें, या जो डाउट्स आ रहे हैं उनका क्या करें। कुछ बच्चे तो मौज मस्ती में ही मस्त हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो ये जानते हैं कि जैसे ही Lockdown Period ख़त्म होगा उसके बाद गवर्नमेंट वैकेंसीज अनाउंस करेगी और फिर वही भगदड़ी वाला माहौल हो जाएगा, फॉर्म भरे जाएंगे, ज़्यादा टाइम मिलेगा नहीं, एक महीना डेढ़ महीने का टाइम मिलेगा और फिर एग्ज़ाम आ जाएगा। क्या सच में एग्ज़ाम उन लोगों के लिए? ये बिल्कुल नहीं है। एग्ज़ाम उन लोगों के लिए है जो इस टाइम पर भी उसी तरह से मेहनत कर रहे हैं जिस तरीके से वो पहले कर रहे थे। फेसबुक के माध्यम से उन्हीं बच्चों को ध्यान में रखते हुए हम एक पहल स्टार्ट कर रहे हैं। इस पहल के दौरान हम क्वेश्चंस ऑफ द डे की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इस सीरीज में हम पर डे दो क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। एक जो क्वेश्चन होगा वो बहुत ही इजी लेवल पे होगा और वो बिगिनर्स के लिए होगा, जो बच्चे इंग्लिश से डरते हैं। एक्चुअली में इंग्लिश से डरने की आवश्यकता नहीं है, उसको आप अगर एक लेवल पे जाके समझोगे, मैंने कहा समझोगे, रूल्स नहीं, कॉन्सेप्ट्स को पकड़ोगे, आप चीजों को याद नहीं करोगे, आप चीजों को अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करोगे जिससे लर्निंग बढ़ेगी आपकी। तो इंग्लिश बहुत आसान है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि इंग्लिश काफी सारे बच्चे अच्छी अच्छी पोस्ट इंग्लिश की वजह से नहीं ले पाते, जबकि इंग्लिश एक बहुत ही सरल सब्जेक्ट, सरल तो नहीं, एक बहुत मेहनत वाला सब्जेक्ट है। और हाँ, हम मेहनत करेंगे तो ये स्कोरिंग सब्जेक्ट है। बच्चों, मैंने कहा स्कोरिंग सब्जेक्ट है। काफी बच्चे इंग्लिश की वजह से पीछे हो जाते हैं, लेकिन आप इंग्लिश की वजह से काफी हद तक आगे जा सकते हैं और उस मुकाम पर पहुंच सकते हैं जो आप डिजर्व करते हैं। तो हमने कहा दो क्वेश्चंस की सीरीज हम पर डे लेकर आ रहे हैं। पहला जो क्वेश्चंस होगा वो इजी लेवल पे होगा, वो बिगिनर्स के लिए होगा, और जो दूसरा क्वेश्चन होगा वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का होगा। मॉडरेट लेवल का लेवल का मतलब हुआ कि जो बच्चे अपनी skills को तैयार कर चुके हैं, इस पीरियड में वो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं या उनका पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, तो उनकी skills को ब्रशअप करने के लिए 10 मिनट 15 मिनट हार्डली ये जो दो क्वेश्चंस दिए जाएंगे ये आपके माइंड को शार्प बनाने में और एक मेंटल लेवल बिल्डअप करने में आपकी हेल्प करेंगे। तो होपफुली हम इस सीरीज को आगे सक्सेसफुली रन कर पाएंगे। आपका सपोर्ट रहेगा और हमारी मेहनत रहेगी। सफलता हम सबके पास जरूर आएगी। ठीक।